हेलो मम्मा। हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नीचे घंटी को दबा दें।
हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे ही एक महिला गर्भवती होती है, उसकी सबसे पहली ख्वाहिश होती है कि वो अपने बच्चे को महसूस कर सके या फिर उसे देख सके। इन सब ख्वाहिशों में जो सबसे रोमांचित ख्वाहिश होती है वो होती है बच्चे की धड़कन को सुनना। हर माँ ये चाहती है कि वो जल्द से जल्द अपने बच्चे के धड़कन को सुन सके और उसे महसूस कर सके। जब वो अपने बच्चे के हार्ट बीट यानी धड़कन को सुनती है तो वो एक्चुअली में बच्चे का एक कोड वर्ड में सिग्नल होता है अपनी माँ के लिए कि मम्मा ऑल is well inside, मैं अंदर बहुत मज़े में हूँ और तुम भी खुश रहो और अपना ध्यान रखो। लेकिन कभी-कभी यूँ होता है कि ये जो धड़कन सुनने का जो टाइम होता है वो कभी-कभी एक्सटेंड हो जाता है, यानी कि कभी-कभी माएँ धड़कनों को नहीं सुन पाती हैं अपने निश्चित समय में। तो क्या ये जो फर्स्ट स्कैन होता है जिसमें माँ नहीं सुन पाती है धड़कन को, वो नॉर्मल है या फिर धड़कन का कम होना वो भी नॉर्मल है या नहीं? आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि उस फर्स्ट स्कैन में धड़कन को ना सुनना या धड़कन का कम होना नॉर्मल है या उसके पीछे कई कारण है। पर वीडियो देखने से पहले अगर आप तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर सके और बेल आइकन यानी घंटी को भी प्रेस करें ताकि आप हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले देखें। तो आइए फ्रेंड्स जानते हैं प्रेगनेंसी के दौरान फर्स्ट स्कैन में बच्चे के हार्ट बीट का स्लो आना या फिर नहीं आने के कुछ कारण। पर उससे पहले समझते हैं फर्स्ट स्कैन कब होता है और इसमें आखिर होता क्या है। तो ये जो प्रेगनेंसी के दौरान फर्स्ट स्कैन होता है वो जनरली सिक्स टू नाइन वीक्स के बीच में होता है। कभी-कभी डॉक्टर्स क्या करते हैं, वो थोड़ा वेट करते हैं और कहते हैं कि नाइन वीक्स के बजाय वो दस और ग्यारहवें हफ्ते में भी आपको बुला सकते हैं। ये एक्चुअली टोटली डिपेंड करेगा आपके डॉक्टर के कन्वीनियंस पे कि वो कब आपको स्कैन के लिए बुलाना चाहता है, पर आमतौर से ये छठे और नौवें हफ्ते के दौरान होता है। इस स्कैन में डॉक्टर्स चेक करते हैं कि बच्चे की हार्ट बीट कैसी है। तो आमतौर पर जो है वो सिक्स से सेवन वीक के बीच में जो हार्ट बीट होती है उसका रेंज होता है समवेयर 90 से लेके 110 बीपीएम तक। और फिर क्या होता है, ये आगे बढ़ता है इनिशियल वीक्स में and it can go up to you know one seventy, एक सौ चालीस से 170 बीपीएम तक भी जा सकता है। तो बेसिकली क्या होता है, हार्ट बीट शुरू होती है और इनिशियल फ्यू वीक्स में वो काफी तेजी से बढ़ता है, उसके थोड़े दिनों बाद एक नॉर्मल एवरेज लेवल पे ग्रो करता रहता है। तो अब यहाँ सवाल आता है कि अगर फर्स्ट स्कैन में, प्रेगनेंसी के फर्स्ट स्कैन में बच्चे की हार्ट बीट नहीं सुनाई दे रही है या फिर हार्ट बीट स्लो है, तो क्या इसमें कोई घबराने की बात है या फिर ये एक नॉर्मल बात है? तो फ्रेंड्स इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। अगर हार्ट बीट थोड़ा स्लो है तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि हो सकता है कि आपको लग रहा हो कि आप प्रेगनेंसी के छठे, सातवें या आठवें वीक में हैं, पर सच्चाई ये है कि आप चौथे या पांचवें वीक में ही हो। यानी कि हो सकता है कि आपका ओव्यूलेशन लेट हुआ हो जिसके कारण आप प्रेगनेंसी में पहले हैं। तो ये हुआ एक कारण।
कुछ और कारणों की वजह से भी हार्ट बीट स्लो हो सकता है। इन परिस्थिति में आपके डॉक्टर क्या करते हैं, वो कहते हैं कि आप एक दो वीक बाद दोबारा आएं ताकि वो हार्ट बीट को फिर से चेक कर सकें। अगर हफ-, एक दो हफ्ते के बाद भी हार्ट बीट में कोई चेंजेस नहीं आए या फिर हार्ट बीट सुनाई नहीं दे रहा है, तो ये हो सकता है कि आपकी प्रेगनेंसी में शायद कुछ कॉम्प्लिकेशंस हो। इन केसेस में गाइड करने के लिए आपके डॉक्टर ही बेस्ट है, वही आपको बता सकेंगे कि एक्चुअली में इसके पीछे क्या कारण है। तो इसीलिए कृपया अपने डॉक्टर के संपर्क में रहें। फ्रेंड्स, उम्मीद है कि आपको हमारे इस वीडियो से मदद मिली होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं और साथ ही हमें, साथ ही में हमें ये भी बताएं कि आप आने वाले टाइम में किस टॉपिक्स पे हमारा वीडियो देखना चाहेंगे। अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को प्रेस करें और बेल आइकन यानी कि घंटी को भी दबाएं। फ्रेंड्स, जल्द ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. Stay healthy, stay happy.
और भी अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और नीचे घंटी को दबा दें।